कि है मुझा सभी के साथ लच्छा पराठा की रेसिपी यह लच्छा पराठा बनाने का सबसे असान तरीका है स्पीडियो मैंने लच्छा पराठा बनाने के प्रोसेस में हर एक सिंगल स्टैप को को डिटेल में शेयर किया है जिससे कि आप पहली बार में ही एकदम परफेक्ट लच्छा पराठा बना पाएंगे तो चलिए आईए शुरू करते हैं बनाना लच्छा पराठा बनानी के लिए हमको यहां पर लेना है दो कप गेहु का आटा आदा कप मैदा एक कप आटे के लिए हमको एक चोथाई कप मैदा लेना है तो इसी साबसे हमको रेशो यहां पर लेनी है थोड़ा सा नमक डालके इसको मिक्स करना है अब यहां पर इसको मिक्स करने के बाद हमको डालना है बैचेस में पानी इसी तरीके से थोड़ा थोड़ा करके जैसा कि आप देख सकते हैं और इनको कमबाइन करना स्टार्ट करना है कि देखे थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालते रहना है और इनको खट्टा करना है यहां पर मैं आपको सारे स्टेप्स डिटेल में बताऊंगे जिससे जो बिगनर्स हैं वो भी असानी से बना पाएं यहां पर हमको सॉप्ट डो बना के तियार करना है तो इसलिए हमको यहां पर अराम से हलके हातों से इसको गूंदना है अब जैसा कि आप देख सकते हैं कि ये कमबाइन होना स्टार्ट हो चुका है तो अब यहाँ पे हमको इसी तरीके से ही आटे को खटा करना है पानी का यहाँ पे हमको ध्यान रखना है कि बिल्कुल इसी तरीके से ही थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालना है और जब यहां पर इस तरीके से खटा होने लग जाए तो इस पॉइंट में हमको डालना है लग बग एक चोथाई चमश तेल यह हमारे जो आटा हम अभी लगा रहे हैं इसको स्मूध करेगा और सॉफ्ट भी बनाएगा हमने यहां पर मैदा भी डाला है तो इसलिए हमको यहां पर थोड़ा सा तेल डालना जरूरी है और अब हमको यहां पर लग भग एक से दो मिनट के लिए और इसको गूंदना है अब इस पॉइंट में हम जितना अच्छा अपना आटा गूंदेंगे उतने ही अच्छे हमारे पराठे बन कर तयार होंगे तो इसलिए मैंने आपको यह जो स्टेप है डिटेल में दिखाया है ताकि आप असानी से इसको गूंद पाएं और अब इस पॉइंट में जब यह अच्छे से स्मूध हो जाए तो हमको इसको न ढखना है 15-20 मिनिट के लिए कम से कम यह देखे बिल्कुल इसी तरीके से ही और उपर थोड़ा सा ओयल लगा दें जिससे कि इसमें जो मॉइश्चर है वो बना रहे और यहां पर मैंने ओयल डाला है घी नहीं डाला है क्योंकि मुझे अपने पराठे जादा खसता नहीं चाहिए अगर आपको खसता पराठे चाहिए तो आप घी डाल सकते हैं अब बस इसको हमको ढखना है 15-20 मिनिट के लिए आप चाहिए तो गीला कपड़ा करके भी इसको ढख सकते हैं मैं इसको नॉर्मली प्लेट से ढख रही हूँ 15-20 मिनिट हो चुके हैं मेरको इसको ढखे हुए और जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह पहले से और भी जादा सौप्ट हो चुका है और बस इसी तरीके से ही आपको आपको आखरी 30-40 से के लिए और इसको गूंदना है एक बार अब यह हमारा डो एकदम परफेक्ट बन चुका है लच्छा पराठा बनाने के लिए मैं साइट में यह आटा और रख रही हूँ कि अब हमको यहां पे थोड़ा-थोड़ा पौर्शन लेना है जिस साइस के हमको लच्छा पराठा बनाने है उसके अकौर्डिंग और इनको स्मूद करकेへ ऐसे बॉल साइस बनाना 1 यह देखे बिल्कुल इसी तरीके से ही थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेना है, रोल करना है, राउंड शेप देनी है अभी मैं आपको यहां पे दोल अच्छा पराठा बना के दिखाऊंगी अब हमको यहां पे रोलिंग बोर्ड में इसी तरीके से ही थोड़ा सा सूखा आर्टा स्प्रिंकल करना है और यह बॉल्स को फ्लैट करके सूखा आर्टा से कोट करके, अब यहां पे इसको राउंड शेप देनी है ये देखे बिल्कुल इसी तरीकी से ही clockwise हमको चलना है, हलके हातों से बेलन का यूज करना है और इसको जैसे हम रोटी बेलते हैं, बिल्कुल वैसे ही बेलना है, यहाँ पर हमने मैदा भी मिक्स किया है, तो इस वजे से इसमें थोड़ा सा खिचाव रहेगा तो जब भी आपको लगे कि यह चिपक रहा है, तो आप हलका सा सूखा आटा लगा सकते हैं, और फिर इसको रोल कर सकते हैं और यह हमको रोटी से थोड़ा सा मोटा ही रखना है, इसकी राउंड शेप देने के बाद अब हम इसमें यह ओल लगाएंगे, यह देखे बिल्कुल इसी तरीके से ही हमको स्प्रेड करना है, आप इसके जगे मक्खन का यूज भी कर सकते हैं, और फिर इसके ऊपर हमको सू इसके बाद लेयर्स जो है वो अलग-अलग निकल कर आएंगी सूखे आटे की वज़े से, तो यह स्टेप काफी जरूरी है, और अब यह देखे इसी तरीके से ही फोल्ड कर करके हमको लेयर्स बनानी है, और हलके हातों से इनको चिपकाना है, और की वज़े से यह अराम से स थोड़ा-थोड़ा, और अब इनको रोल करना है, बिल्कुल इसी तरीके से ही हलके हातों से स्ट्रेश करते हुए, राउंड शेप देते जाना है, और फिर यह जो आखिर में आटा बचेगा, इसको हमको स्टिक कर देना है, यह देखे बिल्कुल इसी तरीके से हलके हातों स पहले चलिए बेक और बनाते हैं इसी तरीके से हमको rolling board में सूखा आटा स्प्रिंकल करना है फिर वो जो आटे की balls बनाई थी वो लेनी है और इसी तरीके से ही रोटी की शेप देनी है मैदा है मैदे की वज़े से थोड़ा सा खिचाव रहता है तो इसलिए आप सूखा आटा स को बनाना है थोड़ा मोटा रखना है और फिर इसमें oil या मखन को स्प्रेड करना है oil मखन स्प्रेड करने के बाद इसमें सूखा आटा स्प्रिंकल करना है अच्छा से स्प्रिंकल करना है कि यहां पे हर कॉर्णर पे भी आटा लगे और फिर इसको फोल्ड करना स्टार्ट करना है ये देखे एक केबाद एक लेयर बनानी है और फिर उसको stick करना है हलके हातों से तो बस यही में स्टैप है लग्षा पराठा बनाने के लिए आपका आठा आप जितना soft लगाएंगे उसके बाद यह लेयर बनाएंगे फिर तो पराठा बनाना बहुत आसान है इसी तरी तो इसे ही थोड़ा stretch करना है stretch करते हुए दूसरे हाथ से roll करते जाना है और फिर end में इसको stick कर देना है यह देखे हलका सा प्रेस करके तो यह आराम से चिपक जाएगा लच्छा पराठा बनाना जादा मुश्किल नहीं है बस इसमें यह जो एक step है यह एड़ान हो जाता है बाकि आप simply इसको बना सकते हैं इसमें बनाने में जादा कोई मुश्किल नहीं है जैसकि आप देख सकते ह तो इसी तरीके से ही सारे रोल करके आपको तयार करने है और यहां पर जिस भी प्लेट में या बर्तन में आप रखेंगे उसमें थोड़ा सा सूखा आठा स्प्रिंकल करने के बाद इसके ऊपर रखें और इसको भी कम से कम 10 मिनट के लिए रेस्ट दें जिससे की जो ऑईल और आठा हमने लगाया है वो सेट हो जाए अब 10 मिनट बाद हमको यहां पर सिंपली जैसे हम रोटी या पराठा बनाते हैं राउंड शेप में उसी तरीके से ही प्रोसेस को करना है यह देखे बिल्कु लिसी तरीके से ही सूखा आठा लगाया अब इसको यहां पर तो आप इसी तरीके से थोड़ा सा सूखा आठा स्प्रिंकल कर सकते हैं जादा नहीं करना है थोड़ा सा भी करेंगे तो यह आराम से बन जाएंगे जैसा कि आप देख सकते हैं यह आचानी से स्ट्रेच हो रहे हैं और इनकी जो लेयर है वो भी आभी आपको दिख रही हों तो अब यह जो स्टेप है यह आपके लिए असान हो जाएगा एकदम रोटी या पराठे की तरह आपको इसको बेलना है यह देखे बिल्कुल इसी तरीके से ही राउंड शेप देनी है हलके हातों से थोड़ा सा भी स्रिकी लगे तो आप बिल्कुल थोड़ा सा सूखा आठ यूज कर सकते हैं बाकि इसमें ज्यादा लगाने की जोरत नहीं पड़ेगी और फिर इसको आराम से राउंड शेप दे सकते हैं अब हमको यहां पर लेना है तवा कोशिश करें कि आप नॉन स्रिक तवा का यूज ना करें यह लोहे का जो तवा होता है इसमें यह पराठे काफी अच्छे बनेंगे और इसको आपको दोनों तरफ से सेखना है मीडियम फ्लेम पर ही फिर इसमें मक्षन घी या फिर तेल को सेखना है यह देखे बिलकुल इसी तरीके से ही मैं दोनों पराठे सेख रही हूं तो बस यहां तो आपको मीडियम फ्लेम पर ही जैसे हम नॉर्मल पराठा सेखते हैं एकदम वैसे ही सेखना है और यह पराठे हमारे जो है अच्छे से सेख चुके हैं अब चली इनको सर् करने से पहले आपको क्या करना है यह जो पराठा है इसको इसी तरीके से क्रश करना है और जैसे कि आप देख सकते हैं कितनी असानी से क्रश हो रहे हैं तो यह कितने सॉफ्ट बने हैं यह देखे मैं आपको दिखाती हूं यह असानी से फोल्ड हो रहे हैं और यहां पर यह तरीके के पसंद है आप उस साइज के और उतने ही मोटे या पतले कर सकते हैं आप चाहे तो पराठे को इस तरीके से कट करके भी सर्फ कर सकते हैं ये देखिए इनकी जो लेयर है क्रश करते ही कैसे अलग-अलग हो रही है एकदम परफेक्ल अच्छा पराठा बने हैं अब करते वक्त ध्यान रखना है और फिर जो लेयरिंग करनी है वह वाला पार्ट एक्स्ट्र है बाकी इनको बनाना बहुत आसान है अब मैंने इन में ऊपर से थोड़ा सा मखन लगा दिया है और जैसा कि आप देख सकते हैं इनकी लेयर कितने अच्छी तरीके से निकल कर आई ह यही एक परफेक्ट लच्छे पराठे की निशानी होती है बस थोड़ा साहरा धनिया और डाल रही हूँ ताकि यह देखने में और भी जाद अच्छे लगे सो यह है मेरी लच्छा पराठे की रेसिपी अगर आपको मेरी वीडियो यूसफुल लगी हो आपको नहीं रेसिपी सीखने को मिली हो तो मुझको कॉमेंट करके जरूर बताएं मेरी इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें अगर आप नभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब न बादा न भूलें ताकि मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को सबसे पहले मिले थैंक्स वर वाचिंग